जय हिंद, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोग के अपने channel study with rakesh sir में। तो जो कक्षा 12 का हम लोग सीरीज लेकर चल रहे थे भौतिक विज्ञान का चैप्टर जो पहला था उसमें इंपॉर्टेंट प्रश्न जितने थे उसके दो वीडियो हम लोग अपलोड कर चुके हैं। अगर आप वो नहीं देखे हैं वीडियो तो जाकर चैनल के प्लेलिस्ट में वो वीडियो देख सकते हैं। इसका तीसरा पार्ट आज हम बताने जा रहे हैं। इसमें कुछ महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल आप लोग के सामने हम लेकर आए हैं। तो इस न्यूमेरिकल को ध्यान से देखिएगा, बहुत ही बेहतरीन न्यूमेरिकल है। आइए देखते हैं कि जैसा कि आपके सामने पहला प्रश्न दिखाई दे रहा है, एक घन के केंद्र पर एक कूलाम का आवेश रखा गया है जिसकी भुजा 8 सेंटीमीटर है, तो घन के किसी एक फलक से बाहर आने वाले फ्लक्स की गणना करना है हमको। देखिए एकदम सिंपल सवाल है, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि एक घन है। सबसे पहले ध्यान दीजिए घन क्या होता है, तो घन में छह फलक होता है, ठीक है ना, इतना तो आपको जानकारी होगा ही होगा। घन में जो होता है छह फलक होता है। इसके सेंटर में, एकदम सेंटर में देखिएगा यहाँ पे कह रहा है कि एक कूलाम का आवेश रखा गया है, तो कह रहा है कि किसी एक फलक से निकलने वाला जो वैद्युत फ्लक्स है उसकी गणना करना है। अब आपके पास वैद्युत फ्लक्स निकालने के लिए दो सूत्र होता है। पहला आपका सूत्र होता है कि phi equal to EDS cos theta या ईडीए कॉस थीटा, ठीक है। दूसरा आपके पास सूत्र होता है गॉस के प्रमेय के अनुसार कि फाई इक्वल टू होता है क्यू बटा में एप्सिलॉन जीरो के। अब आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि जब भी ऐसा सवाल आए जो घनाकार वाला हो तो उसमें हमेशा हम गॉस के नियम का प्रयोग करेंगे, यानी जो गॉस का प्रमेय है इसी का हम लोग प्रयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पे 8 सेंटीमीटर इस घन की भुजा दिया है, तो भुजा से हमको कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है ना, भुजा से कुछ लेना देना नहीं है, बस आपको आवेश से मतलब है। अब बाकी इसका मान तो आपको जानकारी है ही है, ठीक है। तो देखिए फाई का मान निकालेंगे तो कंप्लीट पूरे घन के छह फलक से निकलने वाला यदि हम फ्लक्स निकालते हैं तो फाई इक्वल टू हो जाएगा, वो क्यू का मान दिया है एप्सिलॉन जीरो के, ये हो जाएगा क्यू का मान कितना दिया है एक कूलाम, ये हो जाएगा एक, एप्सिलॉन जीरो के का मान हो जाता है आपका आठ दशमलव आठ पांच गुणे दस की घात माइनस का बारह। तो ये तो हो गया कि घन का जो छह फलक है तो छह फलक से टोटल जो फ्लक्स है ये टोटल फ्लक्स का मान इतना हुआ। लेकिन आपसे क्या कह रहा है, <coughs> सॉरी, आपसे ये कह रहा है कि किसी एक फलक से, याद रखें किसी एक फलक से बाहर आने वाले फ्लक्स का मान निकालना है। तो अब बताइए टोटल छह फलक, फलक है और पूरे फलक से इतना जो है ये आपका वैद्युत फ्लक्स बाहर निकल रहा है, तो एक फलक से कितना होगा, तो इसमें हम छह से भाग देते हैं। जब छह से भाग देंगे तो फाइव इक्वल टू निकल जाएगा आपका वन बाई सिक्स, ऐसे भाग देंगे तो ये नीचे ही रह जाएगा, ये हो जाएगा आठ दशमलव आठ पांच गुणे दस की घात माइनस का बारह। इसका मात्रक क्या होता है, पिछली वीडियो में हम बताए थे कि इसका मात्रक और विमीय सूत्र कैसे निकालेंगे, ठीक है ना। तो यदि वो पिछला वीडियो आप नहीं देखे हैं तो जाकर चैनल पे वो वीडियो देख सकते हैं। मात्रक क्या होता है इसका, यह होता है न्यूटन प्रति कूलाम इंटू मीटर का स्क्वायर, जो होता है हमारा मात्रक होता है आपका वैद्युत फ्लक्स का, ठीक है ना। इस प्रकार आसानी से ऐसे सवालों को हम हल कर सकते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि एक फलक से पूछ रहा है कि वैद्युत फ्लक्स कितना निकलेगा, तो टोटल अगर पूरा पूछता कि पूरे फलक से यानी छह फलक से कितना निकलेगा तो ये उत्तर होगा हमारा। लेकिन पूछेगा कि एक फलक से, तो इसमें हमको छह से भाग देना पड़ेगा। अब कहेंगे सर छह से भाग देने के लिए कह रहे हैं, इसमें आप गुणा करा दिए तो बाई सिक्स करेंगे तो इसको ऊपर लेकर जाएंगे तो फिर ये नीचे ही आ जाएगा, ठीक है ना, इतना हो जाएगा। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। कैलकुलेशन यदि किया जाएगा तो ज्यादा समय लगेगा वीडियो बनाने में, ज्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, तो आप अपने हिसाब से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। आइए दूसरे सवाल पे चलते हैं। दूसरा सवाल आपके सामने दिखाई दे रहा है कि एक वैद्युत द्विध्रुव है, ठीक है ना। वैद्युत द्विध्रुव के प्रत्येक सिरे पर जो उपस्थित आवेश है उसका मान दिया है एक माइक्रो कूलाम, और उनके बीच की जो दूरी है मध्य बिंदु से एक जो उनके बीच की दूरी है वो दिया है टू एम एम यानी दो मिलीमीटर। देखिए वैद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं, तो वैद्युत द्विध्रुव आपको मालूम होगा, वैद्युत द्विध्रुव एक ऐसा निकाय होता है, एक ऐसी बॉडी होती है जिस पर दो आवेश होते हैं और दोनों आवेशों की जो प्रकृति होती है वो विपरीत होती है, यानी एक पे यदि प्लस क्यू रहेगा तो दूसरे पे आपका माइनस क्यू होगा, और दोनों आवेशों की जो बीच की दूरी होती है अल्प दूरी, वो होती है टू एल, याद रखिएगा। और हमको वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण निकालने के लिए जो सूत्र का प्रयोग हम लोग करते हैं, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का जो सूत्र होता है P is equal to होता है टू क्यू एल। अब ये टू क्यू एल आया कहाँ से, ये ध्यान दीजिए, कितने लड़के जो होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं। ये टू क्यू एल क्या है, तो ये जो टू एल है दोनों आवेशों के बीच की दूरी है, और जो क्यू होता है किसी एक आवेश का मान होता है, क्योंकि आवेश तो बराबर होता है। वैद्युत द्विध्रुव का परिभाषा अगर आप पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा। देखिए वैद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं, तो यदि मान में समान तथा दो विपरीत आवेश यदि एक दूसरे से अल्प दूरी ट्वेल्व मीटर पर स्थित हो, इस प्रकार बना हुआ निकाय हमारा कहलाता है वैद्युत द्विध्रुव। तो यहां से अलग अलग आवेश का मान, हमारा ये आवेश का मान बराबर होगा, तो किसी एक आवेश को लेना है, किसी एक आवेश को लेना है और दोनों आवेशों के बीच की दूरी लेना है। तो देखिए यहाँ पर टू एल होता है और यहाँ पर हमको केवल एल दिया है, केवल आधा दूरी दिया है, आधा दूरी दिया है, तो एक आवेश का मान निकालिए। सबसे पहले तो इसको चेंज कर लीजिए, देखिए ध्यान दीजिए, जैसे क्यू का मान हम अगर चेंज करते हैं, एक माइक्रो कूलाम है तो ये हो जाएगा एक गुणे दस की घात माइनस का छह कूलाम, ये मिलीमीटर में है एल का मान, तो ये हो जाएगा आपका दो गुणे दस की घात माइनस का तीन मीटर हो जाएगा यहाँ पे। तो इसको सबसे पहले आप कूलाम में और मीटर में चेंज कर लीजिए, उसके बाद हल कर दीजिए। आइए हल करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका P is equal to two, Q के जगह पे क्यू का मान रखिए, ये हो जाएगा एक गुणे दस की घात माइनस का छह, एल के जगह पे ये वाला मान रखिए, क्योंकि एल, एल का मान दिया यानी आधी दूरी दिया है, यहाँ से इतनी दूरी आपको दिया है, तो पूरी दूरी निकालने के लिए इसका दोगुना हमको करना ही है। तो ये हो जाएगा आपका एल का मान दो गुणे दस की घात, दो गुणे दस की घात माइनस का तीन, इतना हो जाएगा हमारा वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। और आप लोग को मालूम होगा इसका मात्रक क्या होगा, तो देखिए दो का तो कोई मात्रक होगा नहीं, ये आवेश है तो आवेश का मात्रक हो जाएगा आपका क्या चीज, कूलाम।
और दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है। तो ये होता है वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक। तो ऐसे सब सवालों को आप आसानी से हल कर सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और अच्छी वीडियो अपने चैनल पे हम अपलोड करते रहते हैं, ताकि आपका बोर्ड का जो परीक्षा है 2023 वाला उसमें बहुत ज्यादा आपको प्रॉफिट मिले और आप अच्छा स्कोर कर सकें। ठीक है, आइए चलते हैं अगला सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट छोटा सवाल है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है, आइए हल करते हैं उसको। देखिए तो जो तीसरा सवाल है हमारा, इसको मिटा दे रहे हैं। चलिए देखिए तीसरा सवाल में आपको दिखाई दे रहा है कि एक प्रोटॉन को 500 वोल्ट के विभवांतर से त्वरित किया जाता है तो प्रोटॉन का वेग ज्ञात करना है। देखिए आप यदि कंसेप्ट नहीं जानेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे तो ये छोटे-छोटे सवाल भी आपको समझ में नहीं आएंगे, उसको छोड़कर आपको आना पड़ेगा। तो इसको ध्यान से समझिए है क्या। देखिए एक प्रोटॉन को 500 वोल्ट यानी प्रोटॉन का विभव दिया है हमको, V का मान दिया है 500 वोल्ट। ठीक है, अब बताइए प्रोटॉन पर जो उपस्थित आवेश होता है वह उतना ही होता है जितना इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। फिर कह रहा है कि प्रोटॉन का हमको वेग निकालना है, तो सबसे पहले तो हम प्रोटॉन की ऊर्जा निकाल लेते हैं। देखिए प्रोटॉन की ऊर्जा कैसे निकालेंगे, आप जानते हैं विभवांतर का परिभाषा अनुसार कि V बराबर होता है W बाई क्यू। ठीक है, अगर यहाँ से W का मान निकालेंगे जो इसकी ऊर्जा के बराबर होता है, यहाँ से प्रोटॉन की जो ऊर्जा होगी वह Q इंटू we के बराबर होगा, क्योंकि किया गया कार्य ही ऊर्जा के रूप में संचित रहता है। ये हो गया Q, Q का मान दिया है आपको 1.6 point six into ten to power minus का नाइनटीन। उसके बाद V का मान दिया है आपका 500 वोल्ट, 500 वोल्ट। अब इसको हल कर दीजिए, दो यहाँ पे जीरो है तो यहाँ दो घात कम हो जाएगा, कैलकुलेशन आप लोगों को मालूम ही होगा। ये हो जाएगा 1.6 और ये हो जाएगा आपका दस ही घात माइनस का सत्रह और गुणे हो जाएगा पाँच, सोलह में पाँच से गुणा कराएंगे तो हो जाएगा अस्सी यानी एट पॉइंट जीरो और ये हो जाएगा दस की घात माइनस का सत्रह। देखिए इतना जूल तो है, ये प्रोटॉन की ऊर्जा हो गई, लेकिन हमसे ये चीज नहीं पूछ रहा, हमसे ये पूछ रहा है कि प्रोटॉन का वेग कितना होगा, उसकी वेलोसिटी पूछ रहा है। ये जो ऊर्जा होगी, आप आपके पास दो समीकरण होते हैं, दो ऊर्जा होता है, एक होता है गतिज ऊर्जा और एक होता है स्थितिज ऊर्जा। आपको ध्यान बस इस बात का देना है कि किसमें वेग का सूत्र है, यानी वेग किसमें है, गतिज ऊर्जा में है कि स्थितिज ऊर्जा में है। जैसे स्थितिज ऊर्जा का सूत्र होता है U बराबर एम जी एच, तो इसमें तो वेग है ही नहीं है, इसको लेंगे ही नहीं ऐसे। और गतिज ऊर्जा का जो सूत्र होता है K is equal to होता है one by two M V का स्क्वायर, ठीक है ना। अब ये जो ऊर्जा है ये ऊर्जा इसके बराबर हो जाएगी, यानी जो प्रोटॉन की ऊर्जा होगी वह इसकी गतिज ऊर्जा के बराबर हो जाएगी। तो के के जगह पे ये वाला मान रख दीजिए, क्योंकि कार्य भी एक प्रकार का ऊर्जा ही होता है, तो इसका मान हम यहाँ पे रख देंगे। ये हो जाएगा आपका आठ गुणे दस की घात माइनस का सत्रह और ये हो जाएगा वन बाई टू एम का मान, प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है तो आप लोग को मालूम होगा प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है एक दशमलव छह सात गुणे दस की घात माइनस का सत्ताईस किलोग्राम।
और भी स्क्वायर का आपको मान निकालना है, भी ही का मान निकालना है। इसको कैलकुलेट करके आप आसानी से प्रोटॉन का जो वेग है, जो त्वरित प्रोटॉन है, उसका वेग हम निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए चलते हैं अगले सवाल पे। वैद्युत विभव तथा धारिता के जो दो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वैद्युत धारिता तथा विलगित गोलीय चालक की धारिता। इसका डेरिवेशन और परिभाषा हम लोग कैसे देंगे, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम लोग वैद्युत धारिता के बारे में समझते हैं कि वैद्युत धारिता का परिभाषा कैसे दिया जाता है, ठीक है ना। सबसे पहले समझिए कि वैद्युत धारिता होता क्या है। तो संधारित्र के बारे में आप लोग पढ़े होंगे, जिसको कैपेसिटर बोला जाता है। संधारित्र जो होती है एक ऐसी वैद्युत युक्ति होती है जो बिना अपने आकृति बदले आवेश को क्या करती है, स्टोर करती है, संचित रखती है। लेकिन उसका धारिता जो धारण, आवेश धारण करने की क्षमता होती है, उसी को हम लोग धारिता कहते हैं। तो कैसे इसका परिभाषा दिया जाता है, कैसे इसका सूत्र निकाला जाता है, आइए ध्यान से देखते हैं। वैद्युत धारिता का परिभाषा देने के लिए लाइन आपको समझना है कि किसी चालक को दिया गया जो आवेश होता है, ध्यान से समझिए, किसी चालक को, चालक को प्रदान किया गया आवेश, प्रदान किया गया आवेश, गया आवेश उसके सिरों पर, उसके सिरों पर उत्पन्न, उत्पन्न विभवांतर के, विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। अब इस यह लाइन क्या बता रही है, यानी किसी भी चालक के सिरों पर उतना ही विभवांतर उत्पन्न होगा। यदि हम आवेश का मान बढ़ाते जाएंगे, उसको देते जाएंगे, तो उसके सिरों पर उत्पन्न विभवांतर उतना ही बढ़ता जाएगा। अर्थात क्यू अनुक्रमानुपाती जो हो जाएगा, क्यू अनुक्रमानुपाती हो जाएगा क्या, वी। यानी किसी चालक को प्रदान किया गया आवेश उसके सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। यदि क्यू का मान बढ़ाएंगे तो कंफर्म है कि उसका विभवांतर का मान क्या होगा, बढ़ेगा। अब देखिए जब अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाया जाता है तो आप लोग को मालूम है कि एक नियतांक आता है, यहाँ पे हो जाएगा Q is equal to C into V. अब यहाँ से C का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा C is equal to Q और बाई V हो जाएगा, ठीक है। इसको देखिए ये C क्या है, यहाँ पर जो है लिखेंगे जहां, जहां C एक नियतांक है, नियतांक है जिसे, जिसे वैद्युत धारिता कहते हैं, वैद्युत धारिता कहते हैं, कहते हैं, ठीक है। अब इसका परिभाषा आप चाहेंगे तो दूसरे तरीके से दे सकते हैं। वैद्युत धारिता का परिभाषा कैसे दिया जाता है, ध्यान से समझिए। तो कहा जाता है कि किसी चालक को दिया गया आवेश तथा उसके सिरों पर उत्पन्न विभवांतर का जो अनुपात है, इसी को हम कहते हैं वैद्युत धारिता। वैद्युत धारिता को सी से प्रदर्शित करते हैं। मात्रक क्या होगा इसका, ध्यान से समझिए। मात्रक हो जाएगा इसका कूलाम प्रति वोल्ट। याद रखिए धारिता का जो मात्रक होता है वो होता है आपका कूलाम, कूलाम प्रति वोल्ट। और इसी कूलाम प्रति वोल्ट को हम फैराड भी बोलते हैं, याद रखिए, इसी कूलाम प्रति वोल्ट को हम फैराड बोलते हैं, जिसको स्मॉल एफ से इंडिकेट किया जाता है। ये इसका मात्रक होता है। आइए इसको फिर से समझ लेते हैं कि किसी चालक को प्रदान किया गया जो आवेश होता है उसके विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात क्यू अनुक्रमानुपाती हो गया भी, अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटेगा तो आएगा सी, और सी क्या है, तो सी एक नियतांक है जिसे हम वैद्युत धारिता कहते हैं। परिभाषा यहाँ से आप नीचे लिख सकते हैं कि किसी चालक को प्रदान किया गया आवेश तथा उसके सिरों पर उत्पन्न विभवांतर को, विभवांतर का जो अनुपात होता है उसको वैद्युत धारिता कहते हैं। मात्रक कूलाम प्रति वोल्ट या इसी को हम फैराड या कहीं फैराडे भी इसको लिखा जाता है। तो इस प्रकार हम वैद्युत धारिता का परिभाषा दे सकते हैं और सूत्र लिख सकते हैं। मात्रक बीमा आप यहाँ से इस सूत्र से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। आइए देखते हैं अगला टॉपिक इसमें का, विलगित गोलीय चालक की धारिता कैसे निकालते हैं। विलगित गोलीय चालक की धारिता का मतलब क्या होता है? देखिए विलगित गोलीय चालक का मतलब ये होता है कि विलग का मतलब क्या होता है, अलग, यानी ये किसी स्रोत से जुड़ा हुआ नहीं है, यानी साफ ये अलग कर दिया गया है। और अलग कैसे किया गया है, तो इसको कुछ चार्ज दिया गया है। क्यों चार्ज दिया गया है? जब क्यू चार्ज दिया गया है तो इसके सिरों पर विभवांतर जो है, यहाँ पे विभवांतर भी उत्पन्न हुआ। अब मान लेते हैं कि इसकी जो त्रिज्या है उस त्रिज्या क्या हो जाती है, ए। तो हमको बताना है कि जो विलगित गोलीय चालक की धारिता है यानी जो सी है वह किस चीज पर निर्भर होती है। जैसे ये गोलीय चालक है जिसकी त्रिज्या क्या है, ए, इसको जब क्यू आवेश प्रदान किया जाता है, ये थ्योरी आपको लिखना है, तो इसके सिरों पर विभवांतर क्या उत्पन्न हो जाता है, भी उत्पन्न हो जाता है। अभी हम धारिता का सूत्र पढ़े हैं कि सी is equal to होता है क्यू बाई we, तो हम जानते हैं, यहां से लिखेंगे, हम जानते हैं, हम जानते हैं विद्युत धारिता के परिभाषा अनुसार, विद्युत धारिता के परिभाषा अनुसार, परिभाषा अनुसार C बराबर होता है Q बाई V। इसको मान लीजिए समीकरण नंबर आप एक। उसके बाद ध्यान से समझिए, बिंदु जो है यहाँ पे देख रहे हैं, ये दूरी जो है इसकी क्या है, Q है, सॉरी A है। तो हम जानते हैं बिंदु आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण, कारण उत्पन्न विभव, उत्पन्न विभव का जो सूत्र होता है वो होता है V is equal to one by four pi epsilon zero K और Q बाई are होता है। लेकिन यहाँ पर देखिए आर नहीं है, यहाँ पे क्या है, A है। यहाँ पर जो दूरी मिल रही है यहाँ से वो है आपका A। तो जहां पे आर लिखे हैं आप वहां पे लिख देंगे A। अब ये जो V का मान है इसको समीकरण नंबर एक में रख दीजिए। तो यहां से जब V का मान समीकरण एक में रखेंगे तो लिखिए यहाँ पे V का मान समीकरण एक में रखने पर, जब V का मान समीकरण एक में रखेंगे, ये वाला मान रखिए, तो C बराबर हो जाएगा Q और V के जगह पे क्या रखना है, ये वाला पूरा मान रख दीजिए V के जगह पे, ये हो जाएगा आपका one by Four pi epsilon zero K, और ये हो जाएगा क्यू बाई ए। तो देखिए क्यू से तो क्यू कैंसिल हो जाएगा। अब सी क्या मिलेगा, सी मिलेगा आपका C is equal to four pi epsilon zero K into हो गया ए। ध्यान से समझिए आप, अब ये पूरा का पूरा जो होता है ये कंस्टेंट होता है, ये नियत होता है, इसका मान होता है एक बटा नौ गुणे दस की घात नौ। ये पूरा का पूरा जो मान है नियत है, तो इसको हम अनुक्रमानुपाती में छुपा लेते हैं। ये हो जाएगा आपका सी अनुक्रमानुपाती ए, अर्थात किसी विलगित गोलीय चालक की जो धारिता होती है उसके त्रिज्या पर निर्भर होती है। किसी भी चालक की जो धारिता होती है उसकी त्रिज्या पर निर्भर होती है। यदि जैसे जैसे हम त्रिज्या का मान इसका बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे इसकी जो धारिता है उसका मान क्या होता है, बढ़ता जाता है। यानी बाकी किसी चीज पे ये निर्भर नहीं है, बस ये केवल त्रिज्या पर निर्भर होता है। केवल अगर ये चालक की त्रिज्या आपको मालूम है, इस पे बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है, ठीक है ना। यदि उसकी चालक की त्रिज्या आपको मालूम है तो आप उसकी धारिता आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिए, इसे अधिक से अधिक शेयर कीजिए, पसंद आए वीडियो तो लाइक कीजिएगा इसको। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए आप लोग का अपना channel study with rakesh sir.